हेलो नमस्कार, मैं DrRajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। कल UGC NTA NET का रिजल्ट्स आया और रिजल्ट्स आने के बाद मैंने देखा कि चार पांच तरीके के कमेंट्स हमें दिखाई पड़ रहे हैं। पहला तो कि सर मेरा नेट हो गया, दूसरा सर मेरा नेट और जेआरएफ दोनों हो गया, तीसरा कि सर मेरा नेट तो हुआ लेकिन जेआरएफ होते होते रह गया, चौथा कि सर मेरा नेट भी नहीं हुआ और जेआरएफ भी नहीं हुआ, अब हम कैसे आगे पढ़ाई करें, क्या करें। तो इस पर मुझे लगा कि एक वीडियो बनाना चाहिए कि जिन बच्चों का नेट या जेआरएफ हुआ है उनको आगे क्या करना है और जिनका नहीं हुआ है उनको भी आगे क्या करना है। तो सबसे पहले जिनका नेट और जेआरएफ हुआ है उनको हार्दिक शुभकामनाएं, और जिनका नहीं हुआ है उनको आगे के लिए एक नई रणनीति और नई ऊर्जा के साथ पुनः तैयारी करने के लिए मैं कुछ पॉइंट्स बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जिन बच्चों का नेट जेआरएफ हुआ है, सबसे पहले तो वो एमए की परीक्षा पचपन प्रतिशत से जल्दी से पास कर लें। जिन्होंने पास कर लिया होगा तो वो पीएचडी के तमाम फॉर्म निकले हुए हैं अलग-अलग विश्वविद्यालयों में, वे फॉर्म को भरें। इसके बाद पीएचडी का फॉर्म भरने के बाद तमाम लोक सेवा आयोगों से फॉर्म निकलते हैं, उस पर अपनी नज़र रखें। अभी करंट में फॉर्म आया हुआ है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से असिस्टेंट प्रोफेसर्स का, तो उसमें वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आगे कहाँ कहाँ फॉर्म आ सकता है, तो एक मैंने क्लू बताया था कि जहाँ भी आगामी एक साल के अंदर विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, ख़ासतौर से हिंदी पट्टी में, तो एक आप रिसर्च कर लीजिए कि कहाँ चुनाव होने वाला है, वहाँ पे फॉर्म निकलेगा, तो उस हिसाब से अपनी तैयारी करना शुरू कर दें। बाकी आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी में भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर पीएचडी को प्राथमिकता दी जाती है। हो सकता है कि आपका कोई गॉडफादर हो तो आपका चयन भी हो सकता है। तो कुल मिला जुला कर आपने नेट और जेआरएफ क्वालिफाई किया है तो ये एक सर्टिफिकेट के रूप में ही है, इसको नौकरी का दर्जा नहीं दिया जा सकता। बस एक छोटा सा दरवाज़ा खुला हुआ है और अभी संघर्ष के जो पायदान हैं वो अभी बहुत सारे बचे हुए हैं। मुझे याद है कि जब हमारा जेआरएफ हुआ था तो सन 2010 में जेआरएफ हो गया था, लेकिन नौकरी मिलते मिलते मुझे सात साल लग गए थे, इसलिए कि कोई मेरा गॉडफादर नहीं था, मुझे मेहनत से ही नौकरी मिलना था। तो सिलेक्शन तो 2012 से ही रिटर्न में हो जाता था, इंटरव्यू में छंट जाता था, रिटर्न निकलता था, इंटरव्यू में छंट जाता था। ऐसे करते करते दो हज़ार सोलह आ गया और 2017 में जुलाई और अगस्त का महीना मेरे लिए काफ़ी गोल्डन रहा, जिसमें कि मुझे चार आयोगों से चयनित होने का एक सौभाग्य प्राप्त हुआ और एक समय ऐसा आ गया था कि कन्फ्यूजन सा क्रिएट हो गया था कि कहाँ पर सबसे पहले ज्वाइन करें। और मुझे लगता था कि मैं गुड़गांव में, हरियाणा लोक सेवा आयोग से जब चयन हुआ था तो गुड़गांव में रहूँगा और वहाँ पर पढ़ाने का काम करूँगा। लेकिन कहा जाता है कि भाग्य से ज़्यादा और समय से पहले कोई चीज़ नहीं मिलता है, तो वहाँ पर राम रहीम वाला केस हो गया और जिसमें चयन हुआ था वो भी मामला कोर्ट में चल रहा था, जिसकी वजह से ज्वाइनिंग नहीं कराई जा रही थी। इसी बीच छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग में जाने का मौका मिला और वहाँ पर हम दो साल की सेवा दिए। फिर बाद में बिहार में हम वर्तमान में काम कर रहे हैं। इसके बीच में ही डीएसएसबी में चयन हुआ, यूपी पीजीटी में हुआ। तो कहने का मतलब ये है कि नेट-जेआरएफ के बाद कोई अभी गारंटी नहीं है कि आपको नौकरी बहुत ईजिली मिल जाएगी, उसके लिए भी बहुत सारे मेहनत करने, आपके बहुत सारे सीनियर्स भी आपके आसपास में होंगे, मौजूद होंगे। तो ध्यान में रखिए कि आगे अन्य परीक्षाओं में भी बैठना आपको, जिसकी कि मैं तैयारी कराता रहता हूँ, प्रवक्ता, असिस्टेंट प्रोफेसर, इन सब के जो भी आयोग से निकलते हैं उसमें, ठीक है। तो ये तो जिनका नेट-जेआरएफ हो गया है वो आप पीएचडी के लिए अप्लाई करें और जहाँ भी आयोग से फॉर्म निकले उस फॉर्म को भी भरें और आगे अपनी तैयारी करते रहें। अगर नेट-जेआरएफ करने के बाद आप पीएचडी में एडमिशन ले लेते हैं तो आप जानते हैं कि स्कॉलरशिप के तौर पर पाँच से आठ हज़ार नेट वालों को मिलता है और जेआरएफ को पैंतीस से बयालीस हज़ार के आसपास में स्कॉलरशिप मिलती है, ठीक है। अगर जिनका नेट नहीं हुआ है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बच्चे बहुत हताश हैं, निराश हैं, उदास हैं। और जाहिर सी बात है कि जब रिजल्ट्स आता है तो दो चीज़ें लेकर आता है, जिसको परीक्षा फल कहा जाता है। तो ये परीक्षा फल एक तरफ सुखद होता है, दूसरी तरफ दुखद भी होता है। और जहाँ पे एक शिक्षक के तौर पर मैं देखूँ तो ये परिणाम मेरे लिए, ये परीक्षा फल मेरे लिए सुखद भी रहा, दुखद भी रहा। बहुत सारे बच्चों ने कमेंट्स किया कि मेरा हो गया है, तो एक सुख का अनुभूति हो रही थी, लेकिन वहीं पर बच्चे कह रहे थे कि मेरा है नहीं हो पाया, तो हमें थोड़ा सा दुख भी हुआ और लगा कि इन बच्चों के साथ अभी मेहनत करने की और ज़रूरत है। आपने राम की शक्ति पूजा पढ़ा होगा और उसमें एक प्रसंग आता है जब राम भी अपने जीवन में हताश होते हैं, निराश होते हैं, उदास होते हैं और कई बार उनको लगता है कि रावण से हम युद्ध नहीं जीत पाएंगे और वापस चलते हैं। लेकिन वहीं पर जामवंत, हनुमान जैसे उनके बहुत साथी हैं जो कि उनको हमेशा प्रोत्साहित करते रहते हैं। और एक प्रसंग आता है कि राम का एक मन था जो न थका था न हारा था। ठीक वैसे ही आपके अंदर भी एक ऐसा मन है जो कि बार-बार ये कहता है कि हम हार नहीं मानेंगे, आज हम असफल हुए हैं, लेकिन एक दिन यही मेहनत हमें सफलता दिलाएगी और उन सफल लोगों में हमारा नाम भी जुड़ेगा। तो आपको हार नहीं मानना है, लगातार आपको मेहनत करते रहना है। पहला पॉइंट ये ध्यान में रखना है कि एक बार नई ऊर्जा के साथ आपको फिर से तैयारी में जुटना पड़ेगा। मैं जानता हूँ कि जब भी रिजल्ट्स आता है और निगेटिव आता है तो थोड़ी सी झंझनाहट होती है, क्योंकि मैंने असफलताओं को बहुत देखा है। इसलिए मुझे पूरी अनुभूति है कि असफलता के एक दो दिन तक आदमी एक तरीके से आउट ऑफ कंट्रोल रहता है, उसको हमेशा नींद टाइप की आती है, फिर भी अपने को वो मजबूत करता है और फिर पुनः मैदान में आता है। ठीक वैसे ही आपको करना है, एक दो दिन आप आराम करिए, चिंतन मनन करिए, फिर दोबारा उठिए, क्योंकि जिन लोगों ने सफलता पाई है वो बहुत कम ऐसा परसेंटेज है कि जो पहली बार में ही सफलता पा लिया होगा। कई लोगों ने कई अटेम्प्ट दिया होगा तब सफल हुए होंगे। तो आप एक बार नई ऊर्जा के साथ लग जाइए, अपने उन कमज़ोर पक्षों को ध्यान में रखिए जिसको कि आपने परीक्षा के दौरान ठीक से कवर नहीं कर पाया था। हो सकता है कि जब आप परीक्षा की तैयारी करना शुरू किए हों तो जब आपको ज़्यादा ज़रूरत थी कि कंसंट्रेट होके पढ़ें, उस समय कोई ना कोई बाधा या रुकावट आपके लाइफ में आई होगी, जिससे कि एक परिपूर्ण परीक्षार्थी की मना स्थिति के साथ आपको एग्जाम में जाना चाहिए था, आप नहीं जा पाए। एक पॉइंट इस चीज़ को ध्यान में रखिए। और बार-बार मैं बोल रहा हूँ कि हताश, निराश और उदास नहीं होना है। हमेशा अपनी अगली बारी का इंतज़ार करते रहिए। आज जो बच्चे नेट-जेआरफ हो गए हैं उनके, उनके लिए बधाइयाँ मिल रही हैं, लेकिन आप भी उसी पंक्ति में खड़े हैं। ठीक है, थोड़ा सा ही लोगों को परसेंटेज से रुका हुआ है, अगली बार उस परसेंटेज को आप क्लियर करिए, फिर आराम से उसको कंप्लीट कर लेंगे तो आप सफलतम में माने जाएंगे। आगे और मैं बात करूं तो इस चैनल पर UGC NTA NET के पाठ्यक्रम के दृष्टिकोण से लगभग यूनिट वाइज सभी टॉपिक्स अपलोड किए गए हैं। समय निकालकर अपने टाइम टेबल के हिसाब से ज़रूर जाइए और वहाँ पर पढ़ने की कोशिश कीजिए। वीडियो लेक्चर देखिए, सुनिए, समझिए, इसके बाद नोट्स बनाइए। एक महीने तक अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपका आत्मविश्वास भी वापस आएगा और फिर आपको लगेगा कि आगामी जो फॉर्म निकलेगा यूजीसी नेट का, उसमें आप फॉर्म भरते समय ही आत्मविश्वास के साथ फॉर्म को भरेंगे और तैयारी में जुट जाएंगे। जो भी कमज़ोर पक्ष है उसको ध्यान में रखते हुए। बाकी आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए, आपकी परीक्षा का टेस्ट करने के लिए समय-समय पर हम ऑनलाइन टेस्ट भी लेते रहेंगे। वैसे मैंने कोशिश की है कि पर डे एक टेस्ट आपका हो जाए ऑनलाइन, भले वो 50 क्वेश्चंस का रहे, 60 क्वेश्चंस का रहे, और बदलते हुए पैटर्न के आधार पर रहे। हम दोनों तरीके के क्वेश्चंस को मिक्स करके देखेंगे कि आसान सवाल भी रहें, कठिन सवाल भी रहें, क्योंकि कई बार लगता है कि इस बार का पेपर बहुत कठिन आ गया था तो उस कठिनता के हिसाब से लोग तैयारी करना शुरू कर देते हैं, लेकिन बाद में अब पेपर बहुत आसान आ जाता है तो लगता है कि इसका तो लेवल थोड़ा सा कम है। तो हम दोनों को मिक्स करके देखने की कोशिश करेंगे। तो मुझे लगा कि जो बच्चे नेट जे आर एफ क्वालिफाइड हो गए हैं वो आगे क्या करें उस पर बातचीत कर लेना चाहिए। जो नहीं नेट-जेआरफ क्वालिफाइड हो, हो पाए हैं, कुछ नंबर से उनका रुक गया है, तो उनके लिए भी एक संदेश देना चाहिए कि उनको निराश नहीं होना है, क्योंकि राम का एक मन था जो न थका था न हारा था। तो उम्मीद है कि आप सभी पुनः नई ऊर्जा के साथ लग जाएंगे और नेट क्या, जे आर एफ क्या, इसी तैयारी पर आप प्रवक्ता भी बनेंगे, असिस्टेंट प्रोफेसर भी बनेंगे और कमेंट्स कर कर बताएंगे भी मुझे कि सर मेरा चयन हो गया है। इसी चीज़ का मुझे इंतज़ार रहता है। आप जानते हैं कि जो भी मैं काम कर रहा हूँ ये अपनी खुशी के साथ कर रहा हूँ, शौक़ के तौर पर कर रहा हूँ। और मेरा लक्ष्य है कि जो बच्चे महानगरों में नहीं पढ़ पाए, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में नहीं पढ़ पाए, जो बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स से नहीं पढ़ पाए, तथाकथित जिनको कहा जाता है कि अच्छे टीचर्स हैं उनसे नहीं पढ़ पाए, तो क्यों ना हम उनके लिए इस 24 घंटे में 2 घंटा निकाल कर ज्ञान दें उनको और गाइडेंस दें। हम मैं केवल मेंटर की भूमिका निभाने की कोशिश करता हूं और ख़ुद आप मेहनत करेंगे और ख़ुद कमेंट्स कर कर बताएंगे कि सर मेरा चयन हो गया है। तो उम्मीद है कि आप सभी अब हताश निराश नहीं होंगे, सीधे परीक्षा की तैयारी में लग जाएंगे और अगली बार कमेंट्स कर कर बताएंगे कि मेरा चयन हो गया है। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।